सब्सक्राइब करें स्मार्टफोन यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट टेकनोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए वेल्कम टू स्मार्टफोन यूट्यूब चैनल और आज हम बात करें वाले वीवो वाई 33S वेजिज ओपो एप 19 के फ्यूचर के बारे में जिया गाइस आज हम इन दोनों के फ्यूचर को कमपारिजन करेंगे और आपको बताएंगे कि आपको इन दोनों में से कौन से डिवा का 2.91 cm Vivo ud 30S के अंदर हमें फ्याइट देखने को मिल जाता है लिवो वाई 33S के अंदर हमें देखने मिल जाता है 182 ग्राम और OPPO F19 का जो वेट है 175 ग्राम तो डाइमेंशन की बात कर ले तो यहां पर OPPO F19 काफी बहतर है Vivo Y33s की कंपेरिजन में नेक्स्ट गाइस बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में तो यहां पर हमें Vivo Y33s के अंदर 6.58 इंच का IPS LCD डिस्प्ले देखने को मिल जाता है वहीं हम OPPO F19 की बात कर ले तो यहां पर हमें 6.43 इंच का एमोलेट डिस्प्ले देखने को मिल जाता है 1080-2408 पिक्सल का Full HD प्लस वाला रिजॉलिशन Vivo Y33s के अंदर हमें देखने को मिलता है OPPO F19 के अंदर हमें 1080-2400 पिक्सल का Full HD प्लस रिजॉलिशन देखने को मिल जाता है next guys बात करते हैं refresh rate के बारे में तो यहां पर हमें Vivo Y33s के अंदर 16Hz का refresh rate देखने को मिलता है वही OPPO के अंदर अभी हमें 16Hz का refresh rate देखने को मिल जाता है next guys बात करते हैं screen to body ratio के बारे में तो यहां पर हमें 83.4% screen to body ratio देखने को मिल जाता है वही OPPO F19 के अंदर हमें 84.4% स्क्रीन टू बाड़ी रेश्यो देखने को मिलता है नेक्स गाइस बात करते हैं एस्पेक्ट रेश्यो के बारे में तो यहां पर हमें VivoY 33S के अंदर 279 का एस्पेक्ट रेश्यो देखने को मिलता है वहीं PPI हमें देखने को मिल जाता है 4.0.1 वहीं बात करते हैं OPPO F19 के बारे में तो यहाँ पर हमें 20's M9 का aspect ratio देखने को मिलता है और 4.0.9 PPI देखने को मिल जाता है तो display की गाइस बात करें तो काफी बेतर है OPPO F19 Vivo Y33s की comparison में नेक्स्ट गाइस बात कर ले थे platform के बारे में तो यहाँ पर हमें Vivo Y33s के अंदर Android 11 basis OneTouch OS 11.1 देखने को मिल जाता है वहीं OPPO की गाइस बात कर ले तो यहाँ पर भी हमें Android 11 देखने को मिलता है और साथ ही में Color OS 11.1 देखने को मिल जाता है Vivo Y33s के अंदर हमें MediaTek Helio G80 का 12 nanometer पर रन करने वाला प्रोसेसर देखने को मिलता है किसी में कोई दिक्कत वाली हमें कोई चीज देखने को नहीं मिलता है नेक्स्ट बात करते हैं GPU के बारे में तो यहाँ पर GPU देखने को मिलता है Mali Z52MC2 का वहीं OPPO F19 के अंदर हमें GPU देखने को मिलता है Adreno 610 तो काफी अच्छा है Adreno 610 Mali Z52MC2 की comparison में नेक्स्ट बात करते हैं memory के बारे में तो यहाँ पर हमें Vivo Y33s के अंदर 8GB RAM देखने को मिल जाता है वहीं OPPO के अंदर हमें 6GB RAM देखने को मिलता है नेक्स्ट बात करते हैं storage के बारे में तो यहाँ पर हमें 128GB storage देखने को मिल जाता है Vivo Y33S के अंदर वही OPPO F19 के अंदर हमें 128 GB storage देखने को मिलता है Next बात करते है expandable memory के बारे में तो यहाँ पर हमें expandable storage 1 up to 1 TB तक देखने को मिल जाता है वही OPPO F19 के अंदर में expandable storage 256 GB देखने को मिलता है dedicated card slot की बात करें तो यहाँ पर भी हमें एक अलग से dedicated card slot देखने को मिलता है वही OPPO के अंदर भी हमें dedicated card slot अलग से देखने को मिल जाता है Next बात करते है camera setup के बारे में तो यहाँ पर हमें Vivo Y33S में जो main camera देखने को मिलता है वो है 15 MP का 1.8 aperture वाला वही OPPO की गाइस बात करें तो यहाँ पर हमें 48 MP両 का main camera देखने को मिल जाता है 1.7 aperture वाला वहीं बात करते है next तो यहाँ पर हमें 2 MP का macro lens देखने को मिलता है 2.4 की aperture के साथ वहीं OPPO के अंदर भी हमें 2 Megapixel का Macro Lens देखने को मिलता है 2.4 की ApacheR के साथ Vivo Y33s के अंदर हमें 2 Megapixel का Depth Lens देखने को मिल जाता है 2.4 की ApacheR के साथ वहीं OPPO की बात करें तो यहाँ पर भी हमें 2 Megapixel का Depth Lens देखने को मिलता है 2.4 की ApacheR के साथ नेक्स्ट बात करते हैं वीडियो रेकोडिंग के बारे में तो यहां पर हमें 1080 पिक्सल की वीडियो रेकोडिंग देखने को मिल जाती है Vivo Y33s के अंदर वहीं OPPO के अंदर भी हमें 1080 पिक्सल की वीडियो रेकोडिंग देखने को मिल जाती है नेक्स्ट बात करते फ्रंट कैमेरा के बारे में तो यहां पर हमें Vivo Y33s के अंदर 16 Megapixel का फ्रंट कैमेरा देखने को मिलता है 2.0 की Apache के साथ वहीं OPPO के अंदर भी हमें 16 Megapixel का Main Camera देखने को मिलता है 2.4 की Apache के साथ Camera comparison की बात कर ले तो दोनों में यहां पर हमें इन दोनों के बीच देखने को नहीं मिलेगा Camera comparison के अंदर नेक्स्ट गैज बात करते हैं बैटरी के बारे में तो यहां पर हमें Vivo Y33s के अंदर 5000 MHz की बैटरी देखने को मिल जाती है यहां पर भी हमें 5000 MHz की बैटरी देखने को मिलती है यहां पर Vivo Y33s में 18W का Fast Charger देखने को मिलता है और OPPO F19 के अंदर हमें 33W का Fast Charger देखने को मिलता है तो बैटरी सेमिटी इस दोनों में देखने को मिल जाती है बट Charger की बात करें तो OPPO F19 में Charger काफी बेटर देखने को मिलता है Vivo Y33s की Comparison में नेक्स्ट बात करते है Security के बारे में तो यहां पर हमें Vivo Y33s के अंदर Side Mount Fingerprint देखने को मिलता है वही OPPO F19 के अंदर हमें Under Display Fingerprint देखने को मिलता है Security में नही टेक्नोलोजी के साथ आता है OPPO F19 तो Vivo Y30s से काफी बेटर है नेक्स्ट बात करते है प्राइस के बारे में तो यहां पर हमें Vivo Y33s में 8GB RAM 128GB वाला वेरेंट देखने को मिलता है 17,990 रुपे में वही OPPO F19 में 6GB 128GB वाला वेरेंट देखने को मिलता है 18,990 रुपे में तो यह थोड़ा सा प्राइस में चिपेस्ट है यानि कि यह 18,000 में मिल जाएगा और यह 19,000 में मिल जाएगा नेक्स्ट गैज बात करते हैं इन दोनों के calculation के बारे में कि जो फ्यूचर्स दोनों हमें दिये गए उसके आगे हमने काफी अच्छे से यहाँ पर डिजाइन किया है तो यहाँ पर हमें काफी अच्छा जो डिस्पले देखने को मिलता है OPPO F19 का 6.43 इंच का AMOLED डिस्पले देखने को मिल जाता है दोनों में Android 11 हमें देखने को मिलता है कैमेरा कंपरिजन की बात करो तो इसमें 2 मेगा पिक्सल वाला ज्यादा कैमेरा यानि की 15 मेगा पिक्सल का कैमेरा है यहाँ पर हमें 48 का देखने को मिलता है बैटरी और चारजर की बात कर ले तो OPPO F19 काफी आगे Vivo Y33S की कमपरिजन में प्राइस सेग्मेंट की बात कर ले तो Vivo Y33S का प्राइस थोड़ा सा चिपेश्टे OPPO F19 की कमपरिजन में तो गाईस यह था दोनों का कल्कुलेशन Vivo Y33S और OPPO F19 के बीच आपको अगर इन दोनों में से कौन सा डीवाइस अच्छा लगता है हमें कमेंट में जरूर बताना तो आज की वीडियो में पस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगए तो हमारी वीडियो को आपने दोस्तों के साथ शेयर कर दियेगा मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए दन्यवाद